किसान भाइयों नमस्कार, मैं हूं आपका किसान दोस्त विजय और आप देख रहे हैं innovative farmers यूट्यूब चैनल। किसान भाइयों, आज हमारे साथ में मौजूद हैं यश जी जाट, जिन्हें आप अच्छी तरह से पहचानते होंगे my kisan dost चैनल से। तो आज सर का बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल पे। तो सर से हम कुछ जानेंगे खेती से संबंधित टॉपिक। तो हम जैसे सर काफ़ी किसानों से मिलते जुलते रहते हैं, सर से हम जानेंगे आपके बारे में कि खेती पे या किसान भाई किस तरीके से अच्छी आमदनी ले सकते हैं और थोड़ी बहुत टिप्स भी लेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। तो सर आपका पहले बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल पे। जैसा आप यूट्यूब पे हैं तो काफ़ी समय से आप यूट्यूब पे हैं, तो जैसे आप किसान भाइयों से मिलते भी रहते हैं, तो जो किसान भाई हैं आज के समय में खेती में क्या नवाचार किस तरीके से कर सकते हैं और किस तरीके की खेती आज के समय के लिए किसानों को अच्छा मुनाफा दे सकती है, उसके बारे में थोड़ा बताइए।
विजय भाई, काफ़ी अच्छा सवाल किया है आपने और सभी Innovative Farmer चैनल पर जितने भी दर्शक हैं उन सभी का मैं बहुत बहुत शुक्रिया करना चाहूँगा, क्योंकि आपके ज़रिए मैं आप तक जुड़ पाया हूँ और आपके जितने भी दर्शक हैं आज मुझे देख पा रहे हैं। आपने बहुत अच्छा सवाल किया है विजय भाई कि किस तरीके से हमारे किसान भाई नवाचार कर सके और कैसे खेती में उन्नति कर पाए। देखिए, सबसे पहले तो मैं आपको बताऊंगा कि हमें समय के साथ चलना है। आपने देखा होगा हम पुराने ज़माने से पुराने तरीके से खेती करते आ रहे हैं। अगर हम वही चाल रखेंगे या वही तरीके रखेंगे तो हम कभी भी आगे नहीं बढ़ पाएंगे। और इसी इसी चीज़ को देखकर मैं सन 2013-14 से इसी क्षेत्र में आया कि यार मैं कैसे खेती से, हर एक किसान का ये रहता है कि मैं क्या लगाऊं, कौन सी ऐसी फसलें लगाऊं जिससे मुझे अच्छा प्रॉफिट मिल पाए, अच्छा मुनाफा मिल पाए, मैं अपने परिवार वगैरह को अच्छी इनकम दे पाऊँ। इस चक्कर में मैंने दोस्तों भारत के सभी राज्यों में गया, मैं कई सारे किसान भाइयों से मिला कि यार इसने क्या लगाया है, मैं क्या लगाऊं ताकि मैं ज़्यादा पैसे कमा पाऊँ या अपनी खेती को मैं अच्छा मुनाफे वाली साबित कर पाऊँ। तो दोस्तों मैं सब तरफ गया, लेकिन सभी तरफ जाने के बाद मैंने ये चीज़ देखी कि हम किसी भी चीज़ को लगा लें, हम जब तक उसमें अच्छा मुनाफा नहीं कमा सकते, जब तक उसके बारे में हमको बेहतर जानकारी ना हो, उसके मार्केट के बारे में जानकारी ना हो, और जो हम कर रहे हैं उसे यदि हम बेहतर तरीके से नहीं कर सकते तो हमें खेती करने का कोई मतलब नहीं है। मैंने देखा है बहुत सारे किसान भाई गेहूं की खेती करते हैं, लेकिन गेहूं की खेती उनके पिताजी भी कर रहे हैं, उनके दादाजी भी कर रहे हैं, लेकिन यदि हम गेहूं की खेती के बारे में कुछ सवाल उनसे पूछ लें तो उनको वो भी पता नहीं है। कौन सी किस्म वो लगा रहे हैं उन्हें ये पता नहीं है, कौन सी जनरेशन का बीज है उनके पास उन्हें ये पता नहीं है, कितने दिन की फसल है कई बार ये पता नहीं रहता है। सिंचाई की जब मैंने कई सारी जगह पूछा तो कोई पाँच बता रहा, कोई चार बता रहा, कोई सात बता रहा है, कोई बारह सिंचाई भी बता रहा है। तो ऐसे नहीं, यदि आप जो भी खेती कर रहे हैं पहले उसके बारे में जानकारी लो कि आपकी गेहूं की फसल है एक सौ बीस दिन की, एक सौ तीस दिन की, कितने कितने दिन में पानी, कितने कितने मात्रा में खाद उर्वरक देना है। उस तरीके से आपको खेती में जो पहले फसल कर रहे हैं उसमें आप पहले मास्टर हासिल करो। यदि आप गेहूं कर रहे हैं, आपके वहाँ पंद्रह बीघा दस बीघे में गेहूँ कर रहे हैं, उसका उत्पादन आपको मान लो प्रति बीघा आपको पंद्रह आ रहा है, बीस आ रहा है, और आपके आसपास के किसानों को कितना आ रहा है। यदि आपके आसपास किस, किसी किसान ने अगर पंद्रह क्विंटल प्रति बीघा गेहूँ लिया और आपके आठ क्विंटल ही हो रहे हैं, तो सबसे पहले वो सीखो कि उसने पंद्रह क्विंटल कैसे किए, है ना। और जो आप फसल कर रहे हैं उसमें पहले मास्टर हो, आप अपने ज़िले के अंदर सबसे अच्छा उत्पादन उसमें निकालो, तब जाके आप दूसरी फसल लगाओ। हम क्या करते हैं, स्ट्रॉबेरी लगा दी, पूरे घर परिवार की स्ट्रॉबेरी में पूरा ध्यान हमारा हो गया, जब भी आए हम उसी को देख रहे हैं। और गेहूं की फसल लगा दी, मक्का दिया, उसकी तरफ हम देखते ही नहीं। सिंचाई कर रहे हैं तो चार चार एक साथ पानी छोड़ दिया, देखा ही नहीं, उस पर बीमारी नहीं देखी। वहीं स्ट्रॉबेरी का एक एक पत्ता उठा के देख रहे हैं, यार कहीं मच्छर तो नहीं है, कहीं कीट तो नहीं है। तो आप जो भी फसल करो उसे बेहतर तरीके से करो। उसके बाद अपनी खेती को डिवाइड करो। डिवाइड कैसे करना है कि आप जो पारंपरिक खेती कर रहे हैं वो फिफ्टी परसेंट में पारंपरिक खेती करो, क्योंकि आप उसमें मास्टर हो, आपके परिवार के सारे लोग उसको अच्छे से जानते हैं। अब दस जो बाकी आधा हिस्सा है उसमें आप आधे हिस्से में बागवानी करो, आधे में सब्जियां करो और पशुधन पशुपालन का कार्य करो, ऐसे पोल्ट्री फार्म करो जो अलग अलग व्यवसाय कृषि से जुड़े हुए, दालें वगैरह है, सब्जियां है, मसाले वाली खेती है। कुछ नई जो आप देखते हैं यूट्यूब वगैरह पर कोई नई फसल, उसको बहुत कम बीघे डेढ़ बीघे में पहले प्रैक्टिकल के तौर पर लगाओ, उसके मार्केट को समझो। इस तरीके से आप पूरे सिस्टमेटिक तरीके से आप करोगे तब जाके आपको खेती में प्रॉफिट हो पाएगा। वरना अगर आपने वही भेड़ चाल चली, पुराने तरीके से खेती की, तो आपको निश्चित ही घाटा होगा। जब तक आप इसे व्यवसाय के रूप में ना लोगे, पूरा सिस्टमेटिक तरीके से खेती नहीं करोगे, तब तक आपको फ़ायदा नहीं होगा।
तो सर आपने बहुत किसान भाइयों को सबसे पहले जो खेती करे उसमें मास्टरी हासिल करनी चाहिए।
हाँ, उसमें मास्टरी
जैसे हम भी बहुत सारे किसान भाइयों से मिले हैं, तो जैसे जो टमाटर की खेती कर रहा है तो वो सिर्फ टमाटर की ही खेती कर रहा है ताकि वो अच्छा प्रोडक्शन ले सके।
जी। बरोबर।
तो ये सबसे पहले किसान भाइयों को ध्यान रखना होगा।
जी।
तो जैसे आप एक चीज़ और बताइए कि जैसे किसान भाई खेती करते हैं, आपने वैरायटी के बारे में बताया, तो किसान भाई जैसे यहाँ अगर गेहूं की खेती करना चाहते हैं और एक एमपी में करना चाहता है, एक उत्तर प्रदेश का किसान है वो भी गेहूं की खेती करना चाहता है, तो वो उस किस्म किस तरीके से उसका चुनाव करे ताकि वो अच्छा प्रोडक्शन ले सके और उसमें बीमारियाँ उस क्लाइमेट के हिसाब से कम लगे, उसके बारे में थोड़ा बताइए।
विजय भाई, आपने बहुत अच्छा सवाल किया है कि किसान भाइयों को किस तरीके से पता रहे कि उनके वहाँ की जो किस्में हैं वो उनके क्षेत्र के लिए बेस्ट है। तो विजय भाई, सबसे पहले तो किसान भाइयों को अपने ज़िले के अंदर केवीके होता है, कृषि विज्ञान केंद्र हर एक ज़िले के अंदर होता है, तो वहाँ किसान भाइयों को लगातार संपर्क में रहना चाहिए। उनसे वहाँ कई सारे वरिष्ठ वैज्ञानिक रहते हैं, वैज्ञानिक से पूछना चाहिए कि हमारे यहाँ क्लाइमेट के हिसाब से कौन सी किस्में अच्छी है, सारी फसलों की पूछे और वो एक नोट कर ले कि ये ये फसलें हमारे यहाँ बेहतर हो सकती है, अच्छा उत्पादन दे सकती है। इसके अलावा आपके आसपास किसान मित्र होता है, ग्राम सेवक होता है, ऐसे कई सारे कृषि विभाग के अधिकारी होते हैं, उनसे संपर्क में रहे। इसके अलावा आज सभी के पास स्मार्टफोन है, तो स्मार्टफोन के अंदर यदि आप ये हमारा वीडियो देख रहे हैं तो कहीं ना कहीं आप शिक्षित फार्मर है जो आप जानकारी के लिए वीडियो देख रहे हैं, तो ऐसे ही आप वीडियो लगातार देखते रहे, उन वेराइटियों को सर्च करते रहें जो कृषि विज्ञान केंद्र से आपको बताइए और किसानों ने कितने कितने उत्पादन लिया है। यदि हम एमपी की बात करें, जैसे कि एमपी के अंदर चार पाँच वेराइटी ऐसी है जो काफ़ी अच्छा उत्पादन देती है, जो कि पूसा अनुसंधान केंद्र द्वारा विकसित है। मालवी काठे की ये वेराइटी है, एच आई पंद्रह चौवालीस, पूसा तेजस जो अभी पिछले दो सालों से काफ़ी ज़्यादा फेमस है, काफ़ी अच्छा उत्पादन आ रहा है। पूसा मंगल, पूसा अनमोल, पूसा पूर्णा ऐसी वैरायटी है जो कि मध्य प्रदेश के लिए बेहतर है। इसके अलावा यदि हम राजस्थान की बात करें तो राजस्थान के लिए चालीस सैंतीस इकतालीस बीस राज की जो वैरायटी है वो काफ़ी अच्छा उत्पादन देती है। तो ऐसे जैसे कि मान लीजिए हम हरियाणा की बात करें तो करण वंदना करके एच की कुछ वैरायटियाँ है, वहाँ के किसान भाइयों के लिए बेस्ट है। ऐसे सभी अलग अलग राज्यों के लिए बेस्ट वैरायटी है। इसके अलावा कुछ ऐसी वैरायटी है जो सभी तरफ है, जैसे कि अपना लोकवन चलता है, लोकवन सभी तरफ गेहूँ होता है। इस तरीके की वैरायटी आपको कृषि विज्ञान केंद्र से जानकारी मिल जाएगी, सोशल मीडिया के माध्यम से आपको जानकारी मिल जाएगी। और उनकी पूरी खेती के तरीके को समझे, उनके पूरे स्ट्रक्चर को समझे, कितने दिन की फसल है, कि कब कब क्या उसमें देना चाहिए, कितनी बुआई करनी चाहिए। और वैज्ञानिक तरीके बताने के अलावा भी आप अपने खेत की मिट्टी के अनुसार उसको प्रैक्टिकल करना चाहिए। कई बार ऐसा होता है कि वैज्ञानिक बता देते हैं कि आपको अठारह अठारह इंच की दूरी रखनी है या फिर इतने सेंटीमीटर की रखनी है, लेकिन आपके खेत के लिए वो तरीका सही नहीं है। तो आप एक बार अट्ठारह रख के देखिए, जो वैज्ञानिक तरीका है उसमें आपको कितना उत्पादन हुआ। यदि आपको कम लगता है तो उसको पास करके देखिए, दूर करके देखिए, बीजों की संख्या कम ज़्यादा करके देखिए। कई सारी ऐसी मिट्टी होती है जहाँ वैज्ञानिक तरीके से बीज बताए जाते हैं, उतने डालने पर भी उत्पादन नहीं आता है। तो वहाँ कम ज़्यादा करके किसान को खुद आर एन डी करनी होगी, खुद रिसर्च करना होगा, तो बेहतर उत्पादन ले सकता है।
तो सर एक चीज़ और बताइए कि जैसे आजकल किसानों का बागवानी की तरफ रुझान बढ़ रहा है, तो उसमें आप किसानों का भविष्य किस तरीके से देखते हैं, वो थोड़ा बताइए।
जी। हम्म जी। जी जी। बागवानी बहुत अच्छा प्रॉफिट है, बहुत अच्छा फ़ायदा किसान भाइयों को मिलता है। लेकिन बागवानी ऐसा नहीं है कि आपने एक बार बागवानी के बारे में सुना और पूरे सभी खेतों में बागवानी लगा दी है। मैंने जैसा कि आपको बताया कि आप अपने खेती के चार हिस्से करिए, एक हिस्से में बागवानी करिए, बाकी तीन, एक हिस्से में पारंपरिक खेती कीजिए आधे से ज़्यादा में, और आधे में सब्जियाँ वगैरह करिए। बागवानी में ये होता है कि किसान भाइयों का खर्चा एक बार लगता है और बीस पच्चीस साल तक इनकम होती है, है ना। और बार बार उनको हकाई जुताई वगैरह ऐसे काम नहीं करने होते हैं ना। तो इससे क्या है कि किसानों की लेबर खर्च बचता है, जो हकाई जुताई का खर्चा बचता है, प्रॉफिट होता है। बागवानी के अंदर भी कई सारी ऐसी चीज़ें हैं, ऐसे पेड़ पौधे हैं जिससे किसान भाइयों को काफ़ी अच्छा फ़ायदा मिलता है। जैसे कि अमरूद हो गया, अमरूद के अंदर काफ़ी अच्छा है, एप्पल बेर के अंदर फ़ायदा है। इसके अलावा सीताफल जो शरीफा की खेती है उसके अंदर फ़ायदा है, मौसमी संतरा, ये जो सदाबहार फल है उनके अंदर काफ़ी अच्छा किसान भाइयों को फ़ायदा है। और नकदी फसल में यदि आप करना चाहते हैं तो पपीता वगैरह है, एक साल के लिए वो कर लें। और मेरा यही है कि सबसे पहले अच्छी किस्म के पौधे चुने, ऐसा नहीं हो कि आपने लगा दिया और पच्चीस साल तक आप उसी में आप उलझ के रह जाओ। तो पहले अच्छी नर्सरी वगैरह देखें जहाँ से अच्छे पौधे मिल सके और कम क्षेत्र में लगा के देखें, फिर धीरे धीरे बढ़ाइए। यदि आपको तीन साल में फल आ जाता है, किसी भी आप बागवानी फसल में जाते हैं तो एक बीघे में आप लगा के देखिए, अगर आपको अच्छा रिजल्ट मिलता है तो फिर आगे धीरे धीरे करके बढ़ा लीजिएगा।
बागवानी हाँ।
जी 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 बिल्कुल, बागवानी में बिल्कुल फ़ायदा है।
यानी किसान भाई अगर बागवानी करें तो कम लागत में अधिक मुनाफा कमा सकते हैं। तो जैसे एक चीज़ हमारे किसानों के लिए और हमारे देश में जैसे कही जाती है कि खेती एक घाटे का सौदा है, उसके बारे में आप क्या कहना चाहेंगे?
जी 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 ये सही बोला, खेती घाटे का सौदा है। इसके कई सारे कारण हैं घाटे होने के, है ना। एक तो प्रॉपर मैनेजमेंट नहीं होना, बाज़ार में सभी चीज़ों की खाद वगैरह की कीमतें ज़्यादा होना और गवर्नमेंट का पूरा रुझान नहीं होना। इसके बाद फार्मर जो थे पहले इतने एक्टिव नहीं थे, आज लगातार कई सारे यूट्यूबर आपने देखे होंगे वीडियो बना रहे हैं, कई सारे किसान अच्छा कमा रहे हैं। जैसे कि मैंने भी आपका एक वीडियो बनाया था जिसमें आपने भी सब्जियों की खेती करके अच्छा कमाया। ऐसे मैं भारत के अंदर घूमता हूँ और जो पॉजिटिव किसान है, जो बेहतर तरीके से कमा रहे हैं, उनके हम वीडियो बनाने की कोशिश करते हैं यूट्यूब चैनल के माध्यम से। तो यदि वो लोग कमा रहे हैं तो निश्चित है दूसरे भी कमा सकते हैं।
दूसरे भी कमा सकते हैं।
बस यही है कि एक के देखा देख दूसरा नहीं करना चाहिए। ऐसा नहीं हो कि भैया आपने इस खेत में सारे अमरूद लगा दिए मैं भी लगा दूँ, नहीं, आप थोड़ा सा अलग करिए, अपनी सोच को विकसित करिए, पहले मार्केट पर काम करिए। इस तरीके से आप करेंगे पूरा मैनेजमेंट। यदि आपने अपने खर्चे वगैरह सारा मैनेज करना सीख लिया ना तो आपको नुकसान नहीं होगा। सही फसलों का चयन करना सीख लिया और सही उसका मूल्य लेना सीख लिया। जब तक आप अपनी फसल का सही मूल्य नहीं ले पाएंगे तब तक आपके लिए घाटे का सौदा है। उसके लिए स्वामीनाथन जो रिपोर्ट है वो तो शायद आना मुश्किल है, अपने खुद को अपनी रिपोर्ट तैयार करनी है।
आना मुश्किल है। रिपोर्ट तैयार करनी होगी।
जब तक आप अपना खुद का जो लॉस देखेंगे भाई आपको मक्का पैदा करने में इतना खर्चा आया तो इसको बेचना कैसे है, चाहे आप उसको जैविक करके अच्छे से बेचो या फिर आप सीधे किसानों से जुड़ो या फिर जहाँ या उसका आटा बना के बेचो, कैसे भी करो, उसके प्रोडक्ट बना के बेचो, लेकिन तो ये कर, करोगे तभी जाके आपको फ़ायदा होगा।
बेचने के। प्रोडक्ट
सीधा आप रॉ मटेरियल लेके मंडी में जाके पटक दोगे तो आपके लिए घाटे का सौदा है।
तो सर आपने जो अपना समय दिया उसके लिए और जो किसान भाइयों को आपने जो सलाह दी उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
जी जी
किसान भाइयों, वैसे तो मुझे कहने की ज़रूरत नहीं है कि सर का यूट्यूब चैनल है, लेकिन हमारा एक फ़र्ज़ है, हम कहेंगे कि सर का यूट्यूब चैनल है, काफ़ी अच्छा चैनल है।
नहीं नहीं करना चाहिए।
मैं काफ़ी समय से आपके चैनल को फॉलो कर रहा हूँ, तो अगर आप सर से चैनल से उम्मीद है कि जुड़े हुए होंगे पहले से ही, और यदि अभी जुड़े हुए नहीं है तो आप चैनल पर जाके ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस करें।
जी। जी।
सर के जो चैनल का लिंक है वो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा।
जी
उम्मीद है कि वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें, साथ ही चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाएं।
जी और सर के चैनल को भी जो लोग देख रहे हैं वो सब्सक्राइब जरूर करें।
धन्यवाद।
Innovative Farmer चैनल का नाम है और मेरे छोटे से चैनल का नाम है MY Kisan Dost.
जी।
जल्दी मुलाकात करेंगे एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय भारत, जय किसान।
वीडियो।